पिछले वीडियो में हमने OMR sheet के bubble को fill करने के लिए जो pen चाहिए था उसको identify किया था तीन pen निकाले थे और उसका use कैसे करना है इस वीडियो में learn करेंगे के bubble को कैसे fill करना है उसी pen को use करके हरानी की बात है कि circle को fill करने के लिए bubble को fill करने के लिए वीडियो बनाया जा रहा है कारण ये है कि there are large number of factors and skills are required to fill the accurate bubble in OMR sheet दूसरा अगर आपका competitive exam जो है merit based है जिसको norm reference test कहते हैं एक qualifying test होता है एक norm reference test होता है जिसका आपका comparison दूसरों से किया जाता है और top rank वाले उठाए जाते हैं job selection test mostly वो tension वाला होता है वहाँ तो ये बहुत ज्यादा जुरूरी है कि ये bubble fill करते है समय कौन सी बातों का कौन से material का कौन से skill का ध्यान रखना है कि आपके bubble को fill गलत करके आपका सही thinking आपके पास मालीजिये सही answer था आपके पास यहाँ पर सब कुछ सही था लेकिन यहां concrete root में गलत ना हो जाए तो best rules की बात करेंगे आपके लिए क्या best होता है वो अलग बाता है जो मैं भी suggest करता हूँ वो जुरूरी नहीं best हो better हो सकता है उसमें से आपने experiment करके experience करके जो आपके लिए best लगेगा वही choose करना है सब कुछ मेरा बताया choose नहीं करना तो यह वीडियो particularly useful है जिन्होंने first time OMR sheet पर जो filling करनी है और यह help करेगी के time कैसे save करना है और answer accurately OMR sheet पर कैसे fill करना है साथ साथ में हिंदी में हैं देख सकते हो अब क्या है कि best pen और pencil कौन सी है यह बात पीछे हो चुकी है जो direction आपको दी गई है gel pen नहीं use करना वो आपके कागज OMR sheet को temper कर सकता है distort कर सकता है और वो time ज्यादा लेता है तीन pen identify किये थे इन में से जो आपको best लगता है experience करके देखिए यह पिछली वीडियो में बात हो चुकी है required material अब कौन सा है हमने bubble fill करना है यहां से यह वीडियो शुरू होती है pencil dark होनी चाहिए HB pencil होनी चाहिए 2B जा 4 और 6B हो सकती है देखिए अगर आपने pen से ही आपको direction है instruction है कि pen से ही वो fill करना है फिर भी आप pencil लेके जा रहे हो वहाँ पर जहाँ pen से ही final answer fill करना है वहाँ पर आप थोड़ी light pencil ले जा सकते हो कारण यह है कि आगे चलके हम एक factor करेंगे कि आप pencil का प्रयोग करना चाहते हो या नहीं दोनों तीनों method में बताऊंगा best भी बता दूँगा आपको जो अच्छा लगेगा वो use करना है यहाँ पर आपने instruction देखनी है आपके लिए बाल pen, blue pen या black pen बाल तो हो गई होगा नौर्मरी black pen होता है जैसे beard interest test में black pen कहा गया है तो pencil आप रखोगे number 1 हो गई 2-3 pen कम से कम रखोगे कारण उसका यह है कि जब स्याही निकल जाती है तो एक pen को rest दी जाती है पहले वाला उठा लिया जाता है ऐसे circle में use करना इस better होता है अगर आप conscious हो तो बार-बार question पूशा जाता है कि whitener use करना है यहाँ पर cross लगा रहा हूं नहीं यह बिल्कुल use नहीं करना OMR sheet पर अगर wrong answer फिल हो गया है लेकिन wrong से बचने के लिए वो method बताता हूं eraser का प्रयोग करना है yes हो सकता है जब वो strategy मैं pencil वाली पैंसिल वाली strategy जब बताऊंगा pencil से pen की तरफ जाना है यहां से move करना है वो अभी बता देता हूं next है कि blade का प्रयोग बिल्कुल नहीं cross है marker और sketch pen नहीं नॉर्मली जब B.A.D. जब M.A.D. के जो exam हो रहे है यूनिवस्टी में first जो OMR type की sheet वो bubble fill करने होते हैं वहां वो use कर लेती हैं लेकिन competitive exam में इनका प्रयोग अगर instruction में है तो use कीजिए otherwise नहीं करना जैसे यह question पूछा गया है बार बार पूछ रहे हैं sir whitener use कर सकते हैं नहीं कर सकते इसका उत्तर है कई बड़े accidentally आपकी OMR sheet जैसे मेरे साथ ही यह हुआ था कि OMR sheet है और यह उड़ी fan से उड़ी और यह मेरा pen यहां पर ऐसे touch कर गया और मुझे पता था ऐसे touch कर गया थोड़ा सा ना मुझे यह पता था कि answer जो है C है लेकिन यहां पर मैं फस गया कि अब यह तो यह confusion दूर अभी एक मिनिट में हो जाते हैं ऐसे में क्या करना है उसके लिए यह knowledge चाहिए कि जो scan करते हैं यह OMR sheet वो कितनी accuracy को उठाते हैं हलाकि उसमें doubt है यह हिंदी में है वही point है skill of filling bubble और circle बुलबले को वृत को भरने का कौशल क्या है सबसे पहले यह जान ले कि OMR sheet scan होती है तो कितने bubble को fill करके जो वो response को उठा लेता है हाला के यह doubt वाला काम है लेकिन एक case है मेरे पास अच्छा scanning होती है machine scanning होती है आपकी OMR sheet बिलकुल straight सीधी चाहिए bend नहीं होनी चाहिए उसको distort नहीं करना उस पर लिखना नहीं है यह बार बार निर्देश दिये गए है इसकी accuracy तो इतनी बताई जाती है लेकिन हम कहां से learn कर फिल हुआ है उसको उठा लेते हैं एक कहा जाता है कि यह जी आपने फिल किया है मान लीजिए इतना ना तो यह बीच में इतना रहा गया यह 95 है यह उठा लिया जाएगा कोई कहता है कि इससे कम भी वाला उठा लिया जाता है पर इन बातों में नहीं आना हमने हमने क्या learn क प्रशीट में मैंने दुर्भागे वर्ष विकल्प B में एक बंदू लगा दिया था ओके जैसे वही अभी बताता हूं लेकिन सही उत्तर विकल्प C था तो फिर मैंने विकल्प C पर गोला लगा दिया और क्या मुझे अंक मिल सकते हैं इस बात को समझे अभी जैसे जैसे बी में एक डॉट लग गया और बाद में यह अंसर नहीं था लग गया बाइचांस लेकिन इस थिंकिंग ने कहा यह नहीं यह राइट आंसर है तो यहां पर आ आगये आप यहां फिल कर दिया अब इसका आ यह रहा अब इसका उत्तर मतलब यह 0 गिना जाएगा जहां इसका जो है राइट आंसर मिल जाएगा मार्क वन इसका मिल जाएगा कॉस्चन यह है ट्रैटिकली कंसेप्चली जो अमर शीट है वो इतने डॉट को नहीं उठाती है अगर पूरा फिल किया हुआ है इसको ही उठाती है लेकिन इसका इलाज है कि यहां आप पैंसल यूज कर सकते हो जहां पर आप डॉट में है कि बी इस राइट अंसर और सी इस राइट अंसर अगर बाइचांस भी इतना डॉट लग गया है तो उसको ब्लेड से एरेजर से किसी से भी रब करने की कोशिश मत कीजिए क्योंकि उससे आप पेज को फार दोगे और जो बैटर क्या है कि वड़ा है यारा देख लेना यारा यारा मिलना तुम ऐसे नहीं कि नहीं है तो ऐसे भेन यकरनकर फिल पूरा ही करना है इतना ही पूरा ही करना है ओके उस स्किल की बात करने लग Cup को अभी नहीं को आपने पैंसिल का use करना है जहां आपको pen का बोला गया है तो pencil का आपने प्रयोग करना है help लेने के लिए सिर्फ mark temporary teeth और temporary mark करने के लिए मैं ये suggest करूँगा option क्या है कि pen का प्रयोग है तो सिर्फ pen ही प्रयोग करें दूसरा option है कि pen और pencil दोनों का प्रयोग करें लेकिन best ये point है इसको read कर लीजिए जो पीछे थोड़ा सा मैंने बताया भी है point क्या है कि अगर आप doubtful हो यहां पर जाके ही बता देता हूँ अगर आप doubtful हो कि मेरा question जो है जाँ पका मैंने कहा यहां mark नहीं करना बता रहा हूँ यह mark नहीं करना ऐसे mark नहीं करना यह बता रहा हूँ सिर्फ कि आपको पता लगा है आपके मन में यह tick लगा लिए कि यह वाला भी नहीं है d भी नहीं है और b और c में right answer है तो यह मेरा question mark है तो अब आप इस question को आगे चलके भी बताऊंगा यहां नहीं अपनी sheet पर अपनी question booklet पर question sheet पर यहां पर आप यह देखिए यह देखिए यह हना यहां पर आप यह रहा यहां आप डी लिख लीजिए यह question मेरे लिए difficult है decision लेना difficult है बाद में इसको tick करूँगा final मालीजिए यहां नहीं लिखना यह मैं पता दू यहां नहीं लिखना यह जो sheet है मैंने यहां display की है यह मैं बता किया आया था कि कोई question आपको doubtful है difficult है confusing है उसके आगे आपने D mark कर लिया है कि यह बाद में मैंने attempt करना है यह D attempt करने लिखने के बाद आपने OMR sheet को OMR sheet पर pencil से यहां जहां पर आपको लगता है यह मुझे ज्यादा ठीक लगता है लेकिन B और C में मैं confused हूँ तो यहां पर बाद में जब second round में आप इसको revisit करते हो question को rethink करते हो question को दुबारा पढ़के आप final decision for example बना लेते हो का C is right answer तो यह जो pencil से यह pen से आपने पक्का कर दिया ओके अब पक्का कर देना second round आपके पास टाइम नहीं है यह जो pencil से था यह pencil से आप क्योंकि eraser यहां यूज होगा यह मैंने रब कर दिया इट मेंज यहां पर pencil और pen का प्रियोग हुआ सिर्फ doubt difficult और confused question में जहां पर OMR sheet है अब जो साफदानिया है उनको पढ़ेंगे कि जब bubble fill करना है कौन सी बातों का ध्यान रखना है साथ में प्रैक्टिकल करके अभी बताता हूँ पहले don't move outside the bubble से बाहर नहीं जाना overfill नहीं करना उसको due to tension आप overfill कर दो कर दो कर दो dark करना है ऐसे लिखा है ऐसे भी नहीं करना don't leave the gap within bubble के बीच में gap नहीं छोड़ना keep the balance and save time करके बिताता हूँ never use cross and tick ऐसे नहीं लिया आता हूँ ओके और इसको छोटा कर लिया यहां पर और मैं सभी यह करके बताता हूँ यह omr sheet हो गई और पहला क्या है bulble से बाहर ना जाएं इसका मतलब क्या है कि यह fill कर दिया और यह बाहर चला गया ओके ऐसे बाहर नहीं जाना इसकी tension नहीं लेनी तनाव के कारण bulble को अधिक नहीं भरना यह भर दिया और उसके बाद भर गया फिल हो गया फिर उपर लिख रहे हो ऐसे इतना दबाओ गये omr sheet फट जाएगी यह को बोल रहे है बुलबले के भीतर gap ना छोड़े जैसे overfill किय है वैसे ही यहां पर केरफुली यहां फिल कर रहे है ना इसलिए practice वाली sheet भेजी है telegram पर वो उसको फिल कर ले ना और यह मैंने पूरा फिल कर लिया gap कोई नी छोड़ा gap कहां है sag gap यह रहा gap यह gap है दिखाई दे रहा gap कोई न छोड़े संतूलन रखना है संतूलन का मतलब है न्याद ज्यादा दबाके overfill करनी है और ना ही ज्यादा उसको खाली छोड़ना है किसी भी जो बबल है उसको cross नहीं करना टिक मारने करना यह नहीं है कि मेरा यह second का B ठीक है ऐसे लगा दिया जहां मेरा 3 का C ठीक है इसको cross कर दूँ भी भीया पता चल जाएगा नहीं फिल ही करना है सरकल ही करना है उसको हर हालत में यह बात clear होनी चाहिए next का है किसी भी तुर्टी को सुधारने के लिए कभी भी वाइटनर का प्रियोग ना करे क्योंकि इससे अस्विक्रिती हो सकती है for example dot यहां लग गया था फैन से लग गया था जहां आपने लगाया था कि यार यह सही हो सकता है बाद में देखूंगा अचा बाद में निकला यह वाला सी ठीक निकला यह वाला इसको तो फिल कर दिया और आप रेजर लेके वाइटनर लेके इसको अब इस पर वाइट लगा रहे हो ऐसा नहीं करना है उसको वहीं ऐसे ही छोड़ देना है क्योंकि अगर यह डैमेज होगी आपका इवैलुएशन कंप्यूटर वैलुएशन होनी ही नहीं है पॉइंट है कि कई बर पैन चला चला के वह उसकी साही लीक हो जाती है और उसका दाग जो है लग जाता है स्मग्ड हो जाता है कास्मिक रूप में दाग लगने से बचने के लिए अगले प्रशन के आगे बढ़न जितने भी आपके कॉश्चन है उसको फिल करके शही निकलनी शुरू हो जाती है दूसरा यह होता है कि अगर आप ओवर फिल कर रहे हो इस बबल को मानलीजी आपने ओवर फिल कर दिया करी जा रहे हो फिर स्याही इसके साथ चिपक सकती है जो अगले यहां पर यहां पर कही टच हो सकता है ऐसे दाग से बचना है अब जो बबल फिल करने की प्रोसेस या स्किल क्या होगी वो दो आप्शन आपके पास है उसके तीन आप्शन बच जाते हैं इसको पहले बड़ा कर लो यह है कि राउंड वर्सेस स्टेट फिल करना है सेंटर से बांडरी की तरफ जान दूसरी आप्शन है कि ऐसे ऐसे स्टेट फिल करना है इन में से बैटर आप्शन है राउंड फिल करना अगर राउंड फिल करना है तो उसकी दो आप्शन है एक तो आप सेंटर से शुरू करते हो यहां से सेंटर से शुरू किया ऐसे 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 करते करते हैं जैसे कलर में त राउंड करके फिल कर दिया, यह राउंड वाली अप्रोच है, यह स्टेट वाली अप्रोच है, तो इसको बाद में आप राउंड करते फिर होगे ऐसे ऐसे, तो राउंड वाली अप्रोच बेटर है, फिर भी यह नहीं बेटर, और राउंड वाली अप्रोच में आप में डि फिल कर देना है दूसरा सेंटर से अगर किसी को यह suitable है mostly use कौन सी की जाती है mostly use की जाती है boundary से यहां से शुरू करना और बाद में बीच में आना यह use की जाती है बाकि आपके लिए जो suitable है वो use कीजिए यह एक process का part है वो next video में होगा के prefer कीजिए अगर आप पहले OMR sheet इसको fill करते हैं यहां पर पहले आप यहां टिक लगाते हैं यह मेरे पास sheet है इस पर बता देता हूं जैसे यह लड़की ने यह दिखिए ध्यान से यह बताऊंगा यह दिख रहे हैं ना इन्होंने पहले answer अपने टिक किये हैं यह एक method है कि आप पहले इस पर टिक कर सकते हो यह next video में detail में पताऊंगा अगर यह approach आप use कर रहे हो कि आपने answer question यह वाली question booklet पर टिक किये हैं और बाद में इस पर fill करना है इसकी चार approach है अगले वीडियो में हैंगी तो आपने यह प side fill कीजिए time की management अगर नहीं होती अगर यह बात समझ नहीं आई तो next video में clear हो जाएगी हां यह सबसे ज्यादा जरूरी है accuracy के लिए scientific है and circle जब fill करने हैं यह psychological method है और वाइगास्तकी की learning theory जो है आप पढ़ोगे बीएड में भी उस पर based है कि use think aloud in the form of whispering of the question number and answer the option हिंदी में भी इसको पढ़ देता हूं प्रेश्न की संख्या और उत्तर विकल्प की फुस फुसाहट के रूप में जोर से सोचने का उपयोग करें यह क्या चीज़ है इसकी demo देता हूं अभी माल लीजिए यह उत्तर पत्रिका है आ है क्या है ही है OMR sheet होगे यह पत्रिका है मैं second question करने लगा हूं question है how many MPs represent Punjab state in Rajya Sabha मैंने यह बोल के नहीं कर रहा है और मैंने देख लिया 13 right answer A है तो अब मैं demonstration शुरू होने लगी है question number second A यह मैं बोल रहा हूं थोड़ा थोड़ा बोल रहा हूं second का A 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 second का अब चुप कर जो बेशक तो जब अगर आप यह साथ साथ में बोलते रपीट करते रहते हो दो चीजें रपीट करनी है एक तो question number और उसका option कौन सा सही है क्योंकि वही चीज आपने यहां पर recognize पहचाननी है recognize करनी है question number 2 और option है A यह अगर आपका भूल जाते हो जहां तो आपका time ज्यादा लगेगा repeat होता है दस पंदरा question भी ऐसे repeat हो है time ज्यादा लगेगा अगर यह साथ साथ में whispering करते रहे तो whispering का मतलब है question number 2 और दो और दो और दो और तो और तो और किसी दूसरे को सुनाई ना दे कोई दूसरा डिस्टर्ब ना हो लेकिन आपकी thinking जो है guide होती रहे आपकी आवास से नेक्स है प्रशन क्रमांक उत्तर्व कल पढ़ते समय उंगली या pen का प्रियोग करें यह भी जैसे पीछे बोलना है दूसरा है के use finger और pen while reading यह यह क्या है जब आप read कर रहे हो question booklet से question को read कर रहे हो वो क्या था कि जब question booklet से पढ़ लिया है फिर answer देना है अब मैं करके बिताता हूँ for example यह मैंने finger ली और जहाँ pen लिया क्योंकि आप इसको pen लगा सकते हो ठीक और pen लगाना ज़्यादा जरूरी है आप main phrase को underline कर सकते हो circle कर सकते हो जो आपकी सोचने के लिए help करेगा तो अब आपने जो finger रखके देखा कि यह 13 answer है 13 answer है साथ में finger रखी यह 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 रहा ना जैसे ऐसे finger रखी है finger रखके आप कह रहे हो कि यह 13 है और यह 2 का है 2 का 13 A है 2 का 13 A ऐसे करके fill किया तो जब आपने read करना है finger का प्रयोग जाँ pen का प्रयोग करना ही करना है OMR sheet के किसी भी भाग पर कुछ भी नहीं लिख सकते आप for example आप यहां पर लिखने लगे हो कुछ के pen चला के देख रहे हो कोई sign लिख रहे हो जी मैंने कोई sign लगा दिया ऐसे कुछ भी नहीं कि लिखना किसी भी part पर कुछ नहीं लिखना सिर्फ उसके response जहां fill होने है और basic detail fill होनी है वहां पर ही आपने लिखना है otherwise evaluation में problem आ जाएगी rejection possibility है यह था के fill कैसे करना है next video होगा के approaches क्या है चार approaches है next video में discuss करेंगे thank you